नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आज आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं एक बहुत ही मज़ेदार कहानी सुनाने जा रहा हूं और मुझे उम्मीद है बहुत मज़ा आपको इस कहानी को सुनने में आने वाला है। कक्षा 3 पाठ 7 और कहानी का नाम है टिपटिपवा। आपकी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से ये कहानी मैंने ली है। इस कहानी के प्रश्नोत्तर भी हम इस वीडियो में करेंगे, तो ध्यान से बच्चों आप इस कहानी को सुने और मज़ा लें। ये कहानी बच्चों के साथ साथ बच्चों के अभिभावकों या किसी भी अन्य व्यक्ति के लिए भी बहुत ज़्यादा रोमांचक और मज़ेदार रहेगी। तो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी का स्वागत है। शुरू करते हैं आज की कहानी। प्यारे बच्चों, ये कहानी उत्तर प्रदेश की एक लोक कथा है। आप जानते हैं भारत 29 राज्यों का एक देश है, जिसमें से उत्तर प्रदेश भी एक राज्य है, बहुत बड़ा राज्य है। वहाँ की लोक कथा है, जैसे हमारे हिमाचल की कुछ लोक कथाएं हैं, उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश की एक लोक कथा टिपटिपवा। एक थी बुढ़िया, एक थी बुढ़िया, उसका एक पोता था। पोता रोज रात में सोने से पहले दादी से कहानी सुनता। दादी रोज उसे तरह तरह की कहानियां सुनाती। एक दिन मूसलाधार बारिश होने लगी, यानी बहुत तेज बारिश। ऐसी बारिश पहले कभी नहीं हुई थी। सारा गांव बारिश से परेशान था। बुढ़िया की झोंपड़ी में पानी जगह जगह से टपक रहा था, टिप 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 टिप। आपको मालूम है जब पानी टपकता है तो उसकी आवाज टिप टिप की तरह सुनाई देती है। इस बात से बेखबर पोता दादी की गोद में लेटा कहानी सुनने के लिए मचल रहा था, यानी बेसब्री से इंतजार कर रहा था, बेसब्र हुआ जा रहा था कहानी सुनने के लिए। बुढ़िया खींच कर, यानी परेशान होकर, तंग होकर बोली, अरे बचवा का कहानी सुनाए, ई टिपटिपवा से जान बचे तब न। यानी अगर इस टिपटिपवा यानी इस वर्षा से जो जगह जगह पर पानी उसकी झोंपड़ी में टपक रहा है उससे जान बचे, यानी उससे छुटकारा मिले, तब तो वो कोई कहानी सुनाए। इतना सुनते ही पोता उठकर बैठ गया। उठकर बैठना मतलब होशियार होकर के ध्यान से सुनने लगा। उसने पूछा, दादी ये टिपटिपवा कौन है? टिपटिपवा क्या शेर बाघ से भी बड़ा होता है?
दादी छत से टपकते हुए पानी की तरफ देखकर बोली, हाँ बचवा, ना शेर के डर ना बघवा के डर, डर त डर टिपटिपवा के डर। यानी ना शेर से डर लगता है ना बाघ से डर लगता है, डर लगता है तो टिपटिपवा से डर लगता है। संयोग से मुसीबत का मारा एक बाघ बारिश से बचने के लिए झोपड़ी के पीछे बैठा था। बेचारा बाघ बारिश से घबराया हुआ था। बुढ़िया की बात सुनते ही वह डर गया। अब यह टिपटिपवा कौन सी बला है, यानी यह कौन सी मुसीबत है जो टिपटिपवा नाम की है। बच्चों, उसने सोचा जरूर यह कोई बड़ा जानवर है, तभी तो बुढ़िया शेर बाघ से ज्यादा टिपटिपवा से डरती है। इससे पहले कि बाहर आकर यह मुझ पर हमला करे, मुझे ही यहां से भाग जाना चाहिए। बाघ ने ऐसा सोचा और झटपट वहां से दुम दबाकर भाग चला। दुम दबाकर भागना यानी डर कर भाग जाना, हार मानकर भाग जाना। उसी गांव में एक धोबी रहता था। धोबी यानी जो कपड़े धोता है। वह भी बारिश से परेशान था। आज सुबह से उसका गधा गायब था। सारा दिन वह बारिश में भीगता रहा, जगह जगह गधे को ढूंढता रहा, लेकिन वह कहीं नहीं मिला। धोबी की पत्नी बोली, जाकर गांव के पंडित से ही क्यों नहीं पूछते, वे बड़े ज्ञानी हैं, आगे पीछे सबके हाल की उन्हें खबर रहती है। पत्नी की बात धोबी को जंच गई, यानी पत्नी की बात से धोबी पूरी तरह सहमत हो गया और अपना मोटा लठ उठाकर वह पंडित जी के घर की तरफ चल पड़ा। उसने देखा कि पंडित जी घर में जमा बारिश का पानी उलीच उलीच कर फेंक रहे थे, यानी इकट्ठा कर करके बाहर निकाल रहे थे। धोबी ने बेसब्री से क्या पूछा, महाराज मेरा गधा सुबह से नहीं मिल रहा, जरा पोथी वांच कर बताइए तो वह कहाँ गया। यानी अपनी पोथी को पढ़कर उसे देखकर बताइए कि मेरा गधा कहाँ पर है। सुबह से पानी उलीचते उलीचते पंडित जी थक गए थे। धोबी की बात सुनी तो झुंझला पड़े और बोले, मेरी पोथी में तेरे गधे का पता ठिकाना लिखा है क्या, जो आ गया पूछने? अरे जाकर ढूंढ उसे किसी गड़ई पोखर में। और पंडित जी लगे फिर पानी उलीचने, यानी पानी बाहर निकालने। धोबी वहां से चल दिया। चलते चलते वह एक तालाब के पास पहुंचा। तालाब के किनारे ऊंची ऊंची घास उग रखी थी। धोबी घास में गधे को ढूंढने लगा। किस्मत का मारा बेचारा बाघ टिपटिपा के डर से वहीं घास में छिपा बैठा था। याद है ना बच्चों, कैसे भागा था वो बाघ टिपटिपा के डर से उस बुढ़िया की झोंपड़ी से। अब धोबी को लगा कि बाघ ही उसका गधा है। उसने आओ देखा ना ताओ और लगा बाघ पर मोटा लठ बरसाने। यानी आओ देखा ना ताओ भी एक मुहावरा है, यानी ना आगे देखा ना पीछे, ना कुछ सोचा ना कुछ समझा, सीधा गधा समझकर उस बाघ को पीटना शुरू कर दिया। बाघ इस अचानक हमले से एकदम घबरा गया। बाघ ने मन में सोचा, लगता है यही टिपटिपवा है, आखिर इसने मुझे ढूंढ ही लिया। अब वह अपनी जान बचानी है तो यह जो कहे चुपचाप करते जाओ। आज तूने बहुत परेशान किया है, मार मार कर तेरा मैं कचूमर निकाल दूंगा, यानी उसे बहुत ज्यादा मारूंगा। ऐसा कहकर धोबी ने बाघ का कान पकड़ा और उसे खींचता हुआ घर की तरफ चल दिया। बाघ बिना चूं चपड़ किए, यानी बिना कुछ बोले, बिना दहाड़े, भीगी बिल्ली बना, यानी एकदम डरा सहमा सा धोबी के पीछे पीछे चल दिया। घर पहुंचकर धोबी ने बाघ को खूंटे से बांध दिया और सो गया। सुबह जब गांव वालों ने धोबी के घर के बाहर खूंटे से एक बाघ को बंधे देखा तो उनकी आंखें खुली की खुली रह गईं, यानी वे हैरान हो गए कि कैसे इस धोबी ने इस बाघ को अपने खूंटे से बांध दिया है। बच्चों, ये जो कहानी आपने सुनी आपको कैसी लगी? मुझे उम्मीद है आपको बहुत पसंद आई होगी। कहानी लिखी है गिरिजा रानी अस्थाना जी ने, नाम याद रखना।
अब बताओ कौन किससे परेशान, यानी ये जो कहानी आपने सुनी, इस कहानी में लगता है सभी परेशान थे। बताओ कौन किससे परेशान था। जैसे धोबी किससे परेशान था, और बाघ किससे परेशान था, बुढ़िया किससे परेशान थी, पंडित जी किससे परेशान थे। आप कहानी से इसका उत्तर निकाल सकते हो। जैसे धोबी परेशान था अपने गधे के गुम होने से, और दादी परेशान थी पानी की टिप टिप से, जो वो वर्षा की वजह से उसकी झोंपड़ी में टपक रहा था। इसके साथ ही बाघ परेशान था टिपटिपवा से, और क्या बचा, पंडित जी। पंडित जी परेशान थे पानी उलीच उलीच कर। बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। नीचे कुछ वाक्य दिए हैं, इन्हें अपने शब्दों में लिखो। तो जैसे टिपटिपवा कौन सी बला है, यानी यह टिपटिपवा कैसी मुसीबत है। ठीक है, अगला है पत्नी की बात धोबी को जंच गई, मतलब पत्नी की बात धोबी को अच्छी लगी, पसंद आई और उसने वो बात मान ली। बाघ बिना चूं चपड़ किए भीगी बिल्ली बना धोबी के पीछे पीछे चल दिया, यानी बाघ बिना कुछ कहे बिना कुछ किए चुपचाप डरा सहमा धोबी के पीछे पीछे चल रहा था। जरा पोथी बांच कर बताइए वह कहाँ है, यानी पंडित जी अपनी पोथी को देखकर बताइए कि मेरा गधा कहाँ पर है। अगला है याद करो। तो आपको याद है ना, पोता दादी की गोद में कहानी सुनने के लिए मचल रहा था। तुम किन किन चीजों के लिए मचलते हो बता सकते हो ना? जैसे मैं आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए मचलता हूँ, बेकरार रहता हूँ, वैसे ही आप किस चीज़ के लिए बेकरार रहते हैं मुझे ज़रूर बताना। आगे है कौन है टिपटिपवा। हाँ बचवा, ना शेरवा के डर ना बघवा के डर, डरता डर टिपटिपवा के डर। यह उत्तर प्रदेश की स्थानीय बोली में कही हुई एक बात है। इसे तुम अपनी बोली में कैसे कहोगे? तो बच्चों लिखो अपनी बोली में। मैं अपनी बोली में इसे ऐसे कहूँगा, जैसे मेरी बोली में टिपटिपवा को चोड़ा कहते हैं, तो मैं कहूँगा ना शेर का डर दे ना बरागा का डर दे, असी त डर दे चोड़े का। इसी प्रकार आप भी अपनी स्थानीय बोली में ये लिख सकते हैं। कहानी में टिपटिपवा कौन था? तुम किस किस को टिपटिपवा कहोगे?
कहानी में तो टिपटिपवा एक डर था, ऐसा डर जो दादी जी की बात से शुरू हुआ, शेर के दिमाग में बैठ गया। लेकिन वास्तव में टिपटिपवा पानी के टपकने को कहा गया है। अब मैं किसे टिपटिपवा कहूंगा? मैं तो उस धोबी को ही टिपटिपवा कहूंगा जिसने अपने डर से बाघ को कान पकड़कर अपने खूंटे से बांध दिया। यह कहानी एक ऐसे दिन की है जब मूसलाधार बारिश हो रही थी। अगर मूसलाधार बारिश न की जाए, वो मूसलाधार बारिश की बजाय बूंदा बूंदी होती तो क्या होता? यदि उस रात बूंदा बूंदी होती तो सोचिए, जैसे मूसलाधार वर्षा थी तो पानी टपक रहा था, यदि बूंदा बूंदा बांदी होती तो शायद पानी, और दादी उस बच्चे को कोई अच्छी सी कहानी सुनाती और बच्चा खुशी से कहानी सोता सोता सो जाता। आपको क्या लगता है? आप भी जरूर लिखें। तरह तरह की आवाजें, पानी के टपकने की आवाज टिप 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 टिप। आप बताइए खर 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 किसकी आवाज है? भिन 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 किसकी आवाज है? ठक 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 ठक, चर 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 चर, भक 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 भक, तड़ तड़ तड़, ये सब किनकी आवाजें हैं? आपको ये बताना है अपने आप। जी हाँ। और आगे है खूंटा। धोबी ने बाघ को खूंटे से बांध दिया। सोचो, अगर खूंटे से धोबी बाघ को बांध सकता है तो और क्या क्या चीजें बांधी जाती हैं? जैसे गाय, बैल, बकरी, भेड़, गधा और भैंस। बाकी आप सोचें, ठीक है। एक से ज्यादा, ये बहुत ज़रूरी है बेटा, इसके ऊपर मैं अलग से भी एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। फिलहाल आप पाठ में दिए इस अभ्यास पर ध्यान दें। जैसे जब एक कहानी है तो एक कहानी, जब सभी कहानियां हैं तो कहानी का बन जाता है कहानियां। एक से ज्यादा होने पर किस प्रकार शब्द में परिवर्तन आता है उसे समझने का प्रयास करें। जैसे एक तितली तो कई तितलियां, एक मछली तो 10 मछलियां, क्योंकि वो एक से ज्यादा हैं। एक चूड़ी ढेरों चूड़ियां, एक खिड़की 4 खिड़कियां। बच्चों, आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, और सबसे बड़ी बात, आप अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को पहुंचाना।
ये कहानी सुनने का मजा मिल सके। Thank you so much. मैं उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। आप फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।